बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our YouTube channel oil and gas information, here Saqib Khan. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ऑफशोर रिग पे जो electrician होते हैं उनकी जॉब के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, जॉब rotation वगैरह और इनको सैलरी वगैरह कितनी दी जाती है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जो ऑफशोर ड्रिलिंग रिग पे electrician होते हैं उनकी जॉब के लिए मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा। जब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो उसमें आपके पास तीन चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहले नंबर पे आपके पास क्वालिफिकेशन आएगी, देन वर्क एक्सपीरियंस, देन आपके पास कुछ सर्टिफिकेशन होती हैं ऑफशोर रिग पे काम करने के लिए। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेशन नहीं होंगी तो आप ऑफशोर रिग पे जॉब हासिल नहीं कर सकते। अभी इनको हम वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले हम क्वालिफ़िकेशन को देखेंगे। अगर हम क्वालिफ़िकेशन की बात करते हैं तो आपको rig electrician की जॉब के लिए आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होनी चाहिए। ये आपके पास जो डिग्री होती है ये फोर इयर्स की भी होती है और कुछ कंट्रीज़ में ये फाइव इयर्स की भी होती है। या आपके पास बी टेक इलेक्ट्रिकल हो, बी टेक भी एक टेक्निकल डिग्री होती है इलेक्ट्रिकल फील्ड में, ये भी फोर इयर्स की डिग्री होगी और कुछ कंट्रीज़ में ये टू इयर्स की भी होती है। और अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी नहीं है और बी टेक भी नहीं है तो आपके पास एटलीस्ट जो डी ए ई होता है इलेक्ट्रिकल में वो होना चाहिए, diploma of associate engineering. Means कि आप जब भी ऑफशोर रिग पे electrician की जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास इलेक्ट्रिकल फील्ड से रिलेटेड कोई ना कोई आपके पास टेक्निकल एजुकेशन होनी चाहिए, जैसे कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, बी टेक और डिप्लोमा वगैरह। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आपके पास वर्क एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए। ऑफशोर रिग पे काम करने के लिए electrician को टू से थ्री इयर्स का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपके पास ये एक्सपीरियंस असिस्टेंट electrician का भी हो सकता है और ऐसा rig electrician का भी हो सकता है। Let's suppose आपके पास अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है और आपके पास अच्छा एक्सपीरियंस है, मीन्स कि आपने सिर्फ एक से दो साल काम किया तो तब भी अमूमन आपको ये जॉब मिल जाती है। और अगर आपके पास ये जो एजुकेशन है ये कम है, आपके पास ये डिप्लोमा वगैरह है और आपके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है, मीन्स कि आपके पास फोर टू फाइव ईयर्स का एक्सपीरियंस है, तो उस सूरत में भी आपको ये जॉब मिल जाती है। नेक्स्ट आ गया सर्टिफिकेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है ऑफशोर रिग पे अप्लाई करने के लिए।
ऑफशोर रिग पे अप्लाई करने के लिए आपके पास ये सेफ्टी का बेसिक ट्रेनिंग कोर्स होता है जिसको बोसेट भी कहा जाता है, और आपके पास जो एक और ट्रेनिंग होती है वो भी कंपलसरी होती है, एच टू एस ट्रेनिंग। इसमें आपके पास जो प्रैक्टिकल वगैरह वो सारा होना चाहिए, मीन कि आपको जो एच टू एस की बेसिक अवेयरनेस होती है और जो आप इसका ब्रीथिंग ऑपरेटर्स वगैरह पहनते हैं उसका भी आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। बोसेट का मीन है कि आपके पास जो basic offshore safety induction and emergency training ये कंपलसरी होती है किसी भी ऑफशोर रिग पे अप्लाई करने के लिए। इसके बगैर आप एलिजिबल नहीं होते किसी भी रिग पे अप्लाई करने के लिए। अब इधर हमने जो offshore rig electrician की जॉब के लिए मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसमें हमने तीन चीज़ों को डिस्कस किया है, qualification, work experience and certification. Work experience और जो क्वालिफिकेशन होती है ये वेरी करती रहती है, मीन्स किसी के पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है और किसी के पास डिप्लोमा है, और एक्सपीरियंस जो है वो भी किसी के पास वन ईयर का है, किसी के पास टू, किसी के पास फोर टू फाइव का एक्सपीरियंस है। ये ऊपर नीचे वेरी करेंगे, लेकिन जो आपके पास सर्टिफिकेशन है ये आपके पास मस्ट होनी चाहिए। मीन्स कि आपके पास जो प्रीवियस आपने काम किया उनमें आपके पास ये कोर्सेज होने चाहिए, और जब आप नई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आपको जो कंपनी होती है ये कोर्सेज आपको दोबारा करवाती है, जस्ट रिफ्रेश। नेक्स्ट हम देखते हैं कि offshore rig electrician की जॉब के लिए आपके पास जो कंपनी rotation वगैरह प्रोवाइड करती हैं वो किस हिसाब से होंगी। जब हम जॉब rotation की बात करते हैं तो जो वर्ल्ड में डिफरेंट कंपनीज़ हैं, इंटरनेशनल कंपनीज़, वो अमूमन आपको प्रोवाइड करती हैं थर्टी फाइव थर्टी फाइव, मीन्स कि आप थर्टी फाइव डेज़ जॉब करेंगे और आपको थर्टी फाइव डेज़ की वेकेशन मिलेंगी। और कुछ कंपनीज आपको ट्वेंटी एट एंड ट्वेंटी एट भी प्रोवाइड करती हैं। ये डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी में काम कर रहे हैं और किस कंट्री में काम कर रहे हैं। लेकिन आपको जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो आपको थर्टी फाइव या थर्टी फाइव एंड ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट वो प्रोवाइड करेंगी। बहुत कम चांसेस होते हैं कि वो आपको फिफ्टी एट और ट्वेंटी एट का rotation job provide करें या सिक्सटी एंड थर्टी का प्रोवाइड करें, because land rig पे तो होता है कि आपको जो जूनियर स्टाफ होता है उनको अमूमन फिफ्टी सिक्स एंड ट्वेंटी एट का जॉब rotation भी प्रोवाइड किया जाता है या ट्वेंटी एट एंड फोर्टीन का। लेकिन जो ऑफशोर रिग होता है यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा होता है जॉब का, तो अमूमन कंपनीज ये करती हैं कि आप जितने दिन काम करेंगे उतने दिन आपको वेकेशन प्रोवाइड की जाए।
नेक्स्ट हम देखते हैं कि ऑफशोर रिग पे जो electrician की जॉब होती है उनको सैलरीज वगैरह कितनी दी जाती हैं। अगर हम offshore rig electrician की सैलरी की बात करें तो जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसमें तो electrician की जो जॉब होती है उसको जो मंथली सैलरी दी जाती है वो फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर से लेके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर तक दी जाती है। ये आपको एक आइडियल कंडीशन बताई जा रही है। ये सैलरी फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर से कम भी हो सकती है और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर से अबव भी हो सकती है। डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री में काम कर रहे हैं और किस कंपनी में काम कर रहे हैं। लेकिन कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं उनके पास लैंड रिग भी होते हैं और उनके पास ऑफशोर रिग भी होते हैं। तो जब electrician की सैलरी डिसाइड की जाती है, कंपनी के पास तो एक ही सैलरी होती है लैंड रिग और ऑफशोर रिग के लिए, लेकिन जब वही electrician सेम जॉब करेगा ऑफशोर रिग पे तो उसको कंपनी ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा सैलरी देती है ऐसा बोनस ऑफशोर रिग पे काम करने के लिए, क्योंकि ऑफशोर पे जो आपका जॉब हैजर्ड्स होते हैं वो थोड़े से ज़्यादा होते हैं, रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है। तो कंपनी क्या करती हैं, आपकी जो सैलरीज होती हैं उसमें ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीमेंट लगा देती हैं। इधर आपके साथ जो offshore rig electrician के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिसमें आपके पास qualification, work experience, certification, then job rotation और सैलरीज वगैरह बताई गई हैं। ये एक आपके पास एक जो स्टैंडर्ड कंपनी है उसके हिसाब से बताई गई हैं। ये आपके पास कुछ चीज़ें ऊपर भी हो सकती हैं, कुछ नीचे भी हो सकती हैं। फिक्स नहीं है कि आपके पास यही आपको सैलरी दी जाए। ये आपको सैलरी कुछ कंपनीज कम भी देती हैं और कुछ बहुत ज़्यादा भी देती हैं। ये डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री में काम कर रहे हैं और किस कंपनी में काम कर रहे हैं। लेट्स सपोज आप मिडल ईस्ट में काम करते हैं तो वहाँ पे कुछ सैलरीज कम होती हैं, लेकिन आपको जॉब रोटेशन यही दी जाएगी। लेकिन अगर आप किसी यूरोपियन कंट्री में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे जो सैलरीज होती हैं वो थोड़ी ज़्यादा होती हैं, लेकिन जॉब रोटेशन आपको सेम मिलेगी। अब इधर इस वीडियो में हमने जो offshore rig electrician की जॉब होती है उसका मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उसकी जॉब रोटेशन और सैलरी को डिस्कस किया। आई होप कि इस वीडियो के बाद आपको जो offshore rig electrician की जॉब के लिए डिफरेंट क्राइटेरियाज होते हैं उसके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक नीचे कमेंट्स में ज़रूर दें। और साथ ही हमारे Facebook page oil and gas information को भी लाइक कर दें। हमारे Facebook page oil and gas information का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपका offshore rig electrician की जॉब से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम ट्राई करेंगे कि जल्द से जल्द उसका आंसर दिया जाए।
और हमारे YouTube channel oil and gas information को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को क्लिक करें ताकि जैसे चैनल पे नई वीडियोस अपलोड हो वो आपकी नोटिफिकेशन में आ जाए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।